कम उम्र में जो अरपपती बने जे पॉल गेटी उन्होंने दुनिया को तीन सिधान दिये पहला अगर अमीर और कामियाब बनना है तो बिजनस करना होगा नौकरी से सिरफ आजीवी का चलेगी बुरी चीज नहीं है लेकिन सिरफ आजीवी का चलेगी दूसरा सिधान तुनोंने दिया कि वो बिजनस कैसा हो वो बिजनस हो FMCG überzeugt का इसलिए टाटा ट्रक बनाते बनाते चाय बनाने लगा नमक बनाने लगा रिलाइंस बिंडी बेचने लगा और तीसरा सिदान्त उन्होंने दिया कि वो बिजनस 3% आप पर निर्भर करें और 97% लोगों पर निर्भर करें यानि नेटवर्क बनाए बिना आप अमीर और काम्याब नहीं बन सकते आप किसी भी बड़े काम्याब इंसान की जीवनी पढ़ लेना उसका कहीं न कहीं नेटवर्क जरूर होगा चाहे वो टाटा बिरला हो, रामदेव बाबा हो, या कोई स्पोर्च परसन हो, कोई बड़ा बिजनसमेन हो, या फिर कोई पॉलिटिकल पार्टी हो इन लोगों की काम्याबी का एक रीजन इनका नेटवर्क होता है और जो लोग पूछते न की जोड़ना क्यों है, इन लोगों कुछ इड़ अबसे नहीं है आप जब भी कोई बड़ा इतिहास पड़ोगे, एक बहुत चोकाने वाली चीज मिलेगी पूरी दुनिया में हम अकेले ऐसे थे जो एक हजार वर्ष तक हस्ते हस्ते गुलाम रह गए चालिस करोड थे फिर भी रह गए रीजन एक सर्वे हुआ था अमेरिका जपान और इंडिया के बीच कि ये तीनों क्या करते हैं जब बिजली जाती है अमेरिका का सिंपल वो एलेक्रिसिटी बोट को फोन करते है और बिजली की विवस्ता करवाते है जापान 99% जापानी खुदी बिजली ठीक कर लेते हैं और एक आद की जुरुएत हो दिये तो एलेक्रिसिटी बोट कर फोन लगाते है इंडिया वाला क्या करता है ये बहार निकलता है देखता है इधर की भी गई इधर की भी गई तुझे क्या जुरुत पड़ी है तू भी मस्तर है हम एक हजार वर्ष तक सिरफ इसलिए गुलाम रह गए कि जब भी जुरुत पड़ी बाहर निकल के देखा, ये भी गुलान, तुझे क्या चिंत है, तुभी मस्त रहे? तो ये भी जॉब कर रहे? ये भी जॉब कर रहे? तुझे क्या पड़ी है? अमीर बनने की, जैसे कट रही है, कटने दे? और जो लोग कहते हैं न कि network marketing मेरे level का business नहीं है तो आज companies की situation ऐसी हो गई है कि company आप plan कर रही है कि जो 50,000 लेने वला है उसको भाण निकालो और इसकी जगा 5-10-10,000 वले नए लेकर आओ youngsters लेकर आओ reason वो 50,000 कमाने वाला अब new skill सीखने के लिए ready नहीं है और ना उसके अंदर इतनी capability है तो companies प्लान कर रही है कि youngsters को लेकर आओ वो काम भी जादा करके देंगे उनके अंदर energy भी काफी है और new skill सीखने के लिए भी ready है तो जोन लोगों को ही लगता है कि network marketing मेरे level का business नहीं है मैं लोगों को जाकर plan नहीं दिखा सकता तो भाई जब खाने के लाने पड़ेंगे न जब company बार कर देगी आप लोगों को जब salary आना बंद हो जाएगी तो अपना परिवार का पेट पालन करने के लिए मांगोगे भी लोगों से भीक तक मांगने में शरम नहीं आएगी यह तो फिर network marketing है इतनी अच्छी industry जहां लोग अपनी जिंदगी बदलने के साथ साथ लोगों की जिंदगी बदल जाते हैं कितने लोगों की जिंदगी